लोगों की मान सिकता है यह सी थी कि सेना मतलब नेताओं को सलाम करना हमारे लिए सेना मतलब 140 करोड देश वास्टों की आस्ता अगनी पत का लक्ष सेनाओं को युवा बनाना है अगनी पत का लक्ष सेनाओं को युद्ध के लिए निरंतर योग्य बढ़ाय रखना है दुर्भाज्य थे राश्ट्रिय स्वरक्षा से जुड़े इतने संवेदंसिल विशे को कुछ लोगों ने राजनीती का विशे बना दिया है ये बही लोग हैं जिन्होंने सेनाओं में हजारों करोड के गोटा ले करके हमारी सेनाओं को कमजोर किया ये बही लोग हैं जो चाहते थे कि एरफोर्स को कभी आदुनीक फाइटर जेट ना मिल पाए ये बही लोग हैं जिन्होंने तेजर फाइटर प्लेइन को भी डिब्बे में बंद करने की तैयरी कर ली जिन्होंने एक मामुली रकम पांचो करोड रुपए दिखा दिखा कर वन रैंग वन पैंशन पर जूट बोला थे ये बही लोग हैं जिन्होंने सीमा पर तैनाथ हमारे जमानों को परियाप्त बुलेट प्रूप जैगेट्स भी नहीं दी थे प्रधानमंत्री नरिंद्र मोधी 26 जुलाई को ध्रास में कारगिल यद्धसमारक पर कारगिल विजय दिवस की 25 वर्षगाठ में शामिल हुए इस मौके पर प्रधानमंत्री मोधी ने आतंकियों से सहानुभूती रखने के लिए पाकिस्तान को आड़े हाथ लिया और साथ ही अगनी वीर योजना को लेकर विपक्ष पर जम कर हमला मोला आए सुनते हैं क्या कुछ कहना है प्रधानमंत्री नरिंद्र मोधी का कि सेना मतलब नेताओं को सलाम करना हमारे लिए सेना मतलब एक सो चालीस करोड देश वास्तों की आस्ता अगनी पत का लक्ष सेनाओं को युवा बनाना है अगनी पत का लक्ष सेनाओं को युद्ध के लिए निरंतर योग्य बढ़ाय रखना है दुर्भाज्य थे रास्त्रिय स्वरक्षा से जुड़े इतने संवेदंसिल विशे को कुछ लोगों ने राजनीती का विशे बना दिया ये बहीं लोग हैं जिनोंने सेनाओं में हजारों करोड के गोटा ले करके हमारी सेनाओं को कमजोर किया ये बहीं लोग हैं जो चाहते थे कि एरफोर्स को कभी आधुनीक फाइटर जेट न मिल पाई ये बहीं लोग हैं जिनोंने तेजर फाइटर प्लेइन को भी डिब्बे में बंद करने की तैयरी कर ली जिनोंने एक मामुली रकम पांसो करोड रुपए दिखा दिखा कर ये बहीं लोग हैं जिनोंने सीमा पर तैनात हमारे जमानों को परियापत बुलेट प्रूप जैगेट्स भी नहीं दी थी हमारी सेनाओंने बीते वर्षों में कई सांसिक निर्ने लिये हैं सेना द्वारा किये गए जरूरी रिफार्म्स का ही उदारन अगनी पत्स किम भी हैं दसों को तक संसक से लेकर अनेक कमिटी तक में सेनाओं को युवा बनाने पर चर्चाएं होती रही है भारत के सैनिकों की आउसत आयू एवरेज एज ग्लोबल एवरेज से ज़्यादा होना यह हम सब की चिंता बढ़ाता रहा है इसलिए यह भी शै बर्षों तक अनेक कमिटीों में भी उठा लेकिन देश की सुरक्सा से जुड़ी इस चुनाओती के समाधान की पहले इच्छाशक्ती नहीं दिखाई गई शायद कुछ लोगों की मानसिक्ता यह सी थी कि सेना मतलब नेताओं को सलाम करना परेड करना हमारे लिए सेना मतलब एक सो चालीस करोड देश वास्चों की आस्ता हमारे लिए सेना मतलब एक सो चालीस करोड देश वास्चों की शांती की गारंटी हमारे लिए सेना मतलब देश की सिमाओं को सुरक्षा की गारंटी अगनी पत्योजना के जरिये देश ने इस महत्वपुन सप्ने को एड्रेस किया अगनी पत्या लक्ष सेनाओं को युवा बनाना है अगनी पत्या लक्ष सेनाओं को युद्ध के लिए निरंतर योग्य बढ़ाए रखना है दुर्भाज्य थे रास्तिय स्वरक्षा से जुड़े इतने संवेदंसिल विशे को कुछ लोगों ने राजनीति का विशे बना दिया है कुछ लोग सेना के इस रिफार्म पर भी अपने ब्यक्तिकत स्वर्थ में जुड़की राजनीति कर रहे हैं यह बही लोग है जिन्होंने सेनाओं में हजारों करोड के गोटा ले करके हमारी सेनाओं को कमजोर किया यह बही लोग है जो चाहते थे कि एरफोर्स को कभी आदुनीक फाइटर जेट ना मिल पाए यह बही लोग है जिन्होंने तेजर फाइटर प्लेन को भी डिब्बे में बंद करने की तैयरी कर ली थी साथ्यों सच्चा यह है कि अगनीपत योजना से देश की ताकत बड़ेगी और देश का सामर्थमन युवा भी मात्र भूमी के सेवा के लिए आगे आएगा प्राइवेट सेक्टर और पैलामेट्री फोर्सित में भी अगनी विरों को प्राश्पिक्ता देने की गोच्छनाएं की है मतहरानों कुछ लोगों की समझ को क्या हुआ है उनकी सोच को क्या हो चुका है ऐसा ब्रह्म भला रहे हैं कि सरकार पैंसन के पैसे बचाने के लिए ये योजना लेकर आई है मैं जरा ऐसे लोगों की सोच सिर्फ शर्म आती है लेकिन मैं ऐसे लोगों से पूछना चाहता हूं जरा कोई मुझे बताए आज मोधी के शासनकान में जो भरती होगा क्या आज ही उसको पैंशन देना है गया उसको पैंशन देने की नौबत 30 साल के बाद आएगी और तब तो मोधी 105 साल का होगा और तम नभी मोधी की सरकार होगी क्या मोधी जब 105 साल का होगा 30 साल के बाद जो पैंशन बचेगा उसके लिए मोधी ऐसा राजनीती है जो आज गाली खाएगा क्या तर्ग दे रहे हैं लेकिन साथ्यों मेरे लिए दल नहीं बेज सर्वो परी है और साथ्यों मैं आज गर्व से कहना चाहता हूं सेना उद्वारा लिए गए इस पैसले का हमने सम्मान किया है और जैसा मैंने पहले कहा हम राजनीती के लिए नहीं राश्ट्र नीती के लिए काम करते हैं हमारे लिए राश्ट की स्वरक्सा सर्वो परी है हमारे लिए एक सो चालीस करोड की शांती ये सबसे पहले है साथ क्यों जो लोग देश के युवाओं को गुम्रा कर रहे हैं उनका इतिहास साथ सी है तो उन्हें सैनीकों की कोई परवा नहीं है ये वही लोग हैं जिनोंने एक मामुली रकम पांसो करोड रुपे दिखा दिखा कर वन रैंग वन पैंशन पर जूट बोला था पांसो करोड ये हमारी सरकार है जिसने वन रैंग वन पैंशन लागू किया पूर्वसैनिकों को सबा लाग करोड रुपे से जादा दिये गए अब कहां पांसो करोड कहां सबा लाग करोड इतना जूट और देश के जमानों के आँख में धूल जोकने का पाप ये बही लोग हैं जिन्नोंने आजहादी के साथ दसक बाद भी सेना की मांग होने के बावजुद भी देश के वीर सैनिकों के परिवारों की मांग होने के बाद भी हमारे सहीदों के लिए बार मेमोरियल नहीं बनाया टालते गए कमीटिया मनाते गए नक्से दिखाते गए ये बही लोग हैं जिनोंने सीमा पर तैनात हमारे जमानों को परियाप्त बुलेट प्रूप जैगेट्स भी नहीं दी थी और साथ क्यों ये बही लोग है जो करगील विजय दिवस को भी नजर अंदाज करते रहें झाल